हेलो, नमस्कार दोस्तों, आपके अपने साथी channel doctor Shashi Dohare's kitchen में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज अपने बनाएंगे milk powder से मावा तैयार करके रोज पेंडे। आइए अपने सब मिलकर बनाते हैं रोज पेंडे। रोज पेंडे के लिए इंग्रेडिएंट्स जो अपने लेंगे, इलायची पाउडर, दूध दूध को गरम करके रूम टेम्परेचर पर रखा है, ठीक है। तो अपने एक किलो milk powder का मावा बनाएंगे। उसके लिए अपने को साढ़े चार सौ एम एल दूध चाहिए, तो साढ़े चार सौ एम एल दूध लगेगा। ढाई सौ एम एल घी, मेल्टेड घी है ये, पिघला हुआ घी। और शक्कर अपने पसंदगी के हिसाब से डालेंगे, कम ज़्यादा मीठा ये अपनी चॉइस रहेगी। फ्रेंड्स, मावा को कलर करने के लिए हमने एडिबल फूड कलर्स लिए हैं। एक पिंक है डार्क स्ट्रॉबेरी कलर जैसा, और एक है ग्रीन। इलायची पाउडर लिया है एसेंस के लिए, फ्लेवरिंग एजेंट के लिए, और ये रोज़ एसेंस लिया है, रोज़ बनाएंगे उसमें इसके कुछ ड्रॉपलेट्स डालेंगे। चलिए फ्रेंड्स, तो अपने मिलकर बनाते हैं रोज़ पेंडे मिल्क मावा के। अपने को अभी गैस नहीं चलाना है, बंद गैस में ही अभी अपने काम करेंगे। ये अपने ने कढ़ाई ली है, उसमें सबसे पहले डालेंगे ये पिघला हुआ घी, फिर इसमें डालेंगे ये दूध। इसको इस तरह से थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। अपने इसमें ध्यान देने की बात यह है कि इस अपने इसमें ये लम्स नहीं पड़ने देना है, इसलिए इसको थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और स्टीयर करते जाएंगे। फ्रेंड्स, अपने को ज़्यादा बनाना है इसलिए milk powder की क्वांटिटी ज़्यादा ली है। अगर अपने को कम बनाना हो जैसे कि, तो फिर उस हिसाब से इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर देना। जैसे कि अभी अपन ने एक किलो दूध पाउडर लिया है, तो उसकी जगह पाँच सौ एम एल दूध पाउडर में दो सौ एम एल दूध लगेगा, ठीक है। और ढाई सौ एम एल घी की जगह उसमें सवा सौ एम एल घी लगेगा।
उसकी उसको कितना मीठा रखना है ये अपने ऊपर है, इसलिए शक्कर की पसंद भी अपने हिसाब से होगी, कम ज़्यादा जैसा डालना हो, फीका या तेज। अपना ये मिक्स हो गया है दूध और घी में दूध पाउडर। अब अपने गैस चलाएंगे और इसको धीमी आंच पे मिक्स करेंगे। अब फ्लेम बंद कर देंगे। घी डाला और फिर इसको भी ऐसे मिक्स कर लेंगे। इसमें कलर कलर बरोबर अपने मावा में कलर मिक्स हो गया है। अब मावा को ठंडा होने फ्रिज में रख देंगे। अब इसको ठंडा होने अपने फ्रिज अपना खोआ ठंडा हो गया। अब अपने इसमें पिसी शक्कर मिलाएंगे और इसको मिक्स करेंगे। इसमें मिलाएंगे दस बारह बूंद रोज एसेंस और बरोबर मिक्स करेंगे इस तरह से। तो अपने ने इसमें अभी रोज एसेंस मिलाया है और इसको बरोबर मिक्स किया है। अपने इस पर इधर प्लास्टिक शीट बिछाएंगे, इसको इस पर रख करके इस तरह से बिछा देंगे। इसको बेलन की मदद से इस तरह से यूनिफॉर्मली स्प्रेड कर देंगे पूरे में। इसके बाद इसको कुकी कटर से कट कर देंगे।
लेने को इसको इस तरह से रोल कर देने को, फिर इसको अगला लेने को कर कर फिर उसको इस तरह से फोल्ड कर देने को, इस तरह से अल्टरनेटली लेने करके फोल्ड कर फोल्ड करते जाना है, नीचे से इधर प्रेस करते जाना है इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, अपना ये रोज फ्लावर तैयार है। देखिए फ्रेंड्स, अपना ये रोज फ्लावर तैयार है। इसको इसका बेस बरोबर कर देने को, जिससे ये इसको जहाँ भी रखे तो ये वहाँ का वहीं रखा रहे। फ्रेंड्स, तो रोज बनाने के लिए अपने इवनली इसको स्प्रेड कर देंगे मावा को, फिर कुकी कटर से राउंड शेप्स इसके काट करके निकाल लेंगे इस तरह से अलग। फिर वो राउंड शेप्स को इस तरह से बूंदी की तरह थोड़ा थोड़ा करके फोल्ड करते जाना है। एक एक लेते जाएंगे और फोल्ड किए हुए में इस तरह से लगाते जाएंगे। इस तरह से इधर से लगाया तो दूसरा अपने इधर से लगाएंगे, उसके पास से ही लगाना है जो लगाए जहाँ उसका एज एंडिंग पड़े। जैसे ये लगाया तो इसका एंडिंग यहाँ पड़ा, दूसरा उठाएंगे और उसको इधर इसके पास से ही लगाएंगे इस तरह से। इस तरह से लगाते जाएंगे और अपना रोज फ्लावर तैयार हो जाएगा। देखिए अपना ये रोज फ्लावर तैयार है। इस तरह से होती है।
बाकी का जो व्यवस्था करता उसे देखना कहाँ क्या कैसे करना है। हाँ, चल चल रहा है।
फ्रेंड्स, अपने ने मावा में रोज एसेंस और पिसी शक्कर मिला ली है। अब इसको इक्वली स्प्रेड करके इसको भी कुकी कटर से राउंड शेप में काट लेंगे पहले, और पत्ते के लिए थोड़ा कटिंग कटिंग में काटेंगे इस तरह से। ये जो पत्ता फॉर्मेट आया है इसको अपने इसमें इस तरह से लगाएंगे। फ्रेंड्स, तो अपने देख सकते हैं अपने रोज पेड़े तैयार हैं, कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं, बड़े ही स्वादिष्ट हैं। आपको आनंद आया होगा, आपने ने मिलकर इसको बनाया है। आप भी ट्राई करना ये रेसिपी, आपको भी मजा आएगा, आप भी इसका आनंद लीजिए। फ्रेंड्स, आप आज अपन ने मिलकर बनाया है गुलाब पेंडे। यदि आपको ये रेसिपी पसंद आई है, आज का ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में आप आपके कमेंट्स हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए कि आपको इस वीडियो का कौन सा हिस्सा पसंद आया, कौन सा भाग पसंद आया, अगली वीडियो आप किस रेसिपी की देखना चाहेंगे। Okay, thank you friends.